हे एवरीवन, आज बनाएँगे आलू और प्याज के पकोड़े। आप सबने तो खाया ही होगा, आज मेरे स्टाइल से बना करके देखिए, बहुत ही अच्छा और बहुत ही हेल्दी टेस्टी बन करके तैयार होती है। आज हम आटे से बनाएँगे, गेहूँ के आटे से, जो कि हेल्दी और टेस्टी भी होगा। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हम प्याज को कटिंग करेंगे और प्याज का ये पार्ट जो होता है ना, बीच वाला, इसको कट करके साइड में रख लेंगे। उसके बाद हम लच्छों में प्याज को काटेंगे। ये देखिए, मैंने जैसे काटा है ऐसे ही काटना है आपको। उसके बाद हम क्या करेंगे, आलू को भी ऐसे ही काट करके रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने सारे प्याज और एक आलू लिया था, उस सबको अच्छे से लच्छों में काट लिया है। अब हाथ से ऐसे मिक्स करेंगे, जितने भी प्याज जो होंगे वो निकल जाएँगे सारे। ऐसे पार्ट्स पार्ट्स में अलग कर लेना है। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से अलग हो रहे हैं। अब हम इसमें डालेंगे नमक, इसके बाद हल्दी डालेंगे, इसके बाद कुटा हुआ लाल मिर्च डालेंगे, मतलब चिली फ्लेक्स। उसके बाद मैंने क्या डाला है ना, थोड़ा सा एक चम्मच बेसन लिया है और चार चम्मच मैंने आटा लिया है और इसमें डाला है अजवाइन और थोड़ा अदरक लहसुन का पेस्ट और पानी डाल के इसको मिक्स कर लेंगे। इसके बाद अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है पानी डाल के। तो ये देखिए हमारा मिक्सचर जो है वो रेडी है। और लास्ट में क्या करेंगे ना, हम एक पिंच से भी बहुत कम इसमें खाने वाला बेकिंग सोडा डालेंगे। उससे क्या होगा ना, हमारे जो पकोड़े हैं ना वो ऑयली नहीं बनेंगे, एकदम सूखा और अच्छा बनेगा, क्रिस्पी बनेंगे। तो ये ये चीज़ आप नहीं भूलिएगा, लास्ट में हमें डालना है बेकिंग सोडा, वो भी हाफ पिंच। और इसके बाद ऑयल में हम पकोड़े को फ्राई करेंगे। तो आप जैसा चाहते हैं वैसा शेप का बना सकते हैं। आ, बहुत बहुत मतलब छोटे-छोटे पकौड़े बनाते हैं, मैंने छोटे-छोटे पकौड़े बनाए हैं, आप चाहे तो बड़े वाले साइज़ के भी बना सकते हैं, बट ये साइज़ के खाने में थोड़ा ज़्यादा ही अच्छे लगते हैं और देखने में भी बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो जो आलू का टेक्सचर है ना, आलू का टेस्ट है ना, बहुत ही अच्छा आता है प्याज के पकौड़ों में। तो आप ज़रूर डाल के ट्राई कीजिए। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ मेरे न्यू रेसिपी में। Bye bye.